प्रोएक्टिवनेस के, प्रोएक्टिव होके खाली खाली प्रोएक्टिव होके थोड़ा ना कुछ होगा। अब मेरे को बताओ, आप प्रोएक्टिव हो, आप पढ़ाई कर रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, लेकिन अगर आप अपनी कोर कॉम्पिटेंसी समझ नहीं पाओगे तो एग्जामिनेशन में तोड़ स्कोर कैसे कर पाओगे? Sir what is the meaning of core competencies? हमारे इसमें कोर कॉम्पिटेंसीज किसी के लिए प्रैक्टिकल बहुत बेहतर होगा, किसी के लिए थियरी अच्छी नहीं होगी, किसी के लिए थियरी बहुत बेहतर होगी, प्रैक्टिकल कमजोर होगा। तो जिस एरिया में उसको लग रहा है कि भाई I am weak, वो एरिया में उसने मेहनत करनी चाहिए, और जिस एरिया में उसको लग रहा है भाई मैं स्ट्रांग हूं, उस एरिया में वो मॉडरेट मेहनत करेगा। अदर वे राउंड भी हो सकता है, जिस एरिया में उसको लगता है बहुत तोड़ कंट्रोल है उसका, तो वो बहुत तोड़ मेहनत करेगा और उसमें तोड़ स्कोर करेगा, और उसको लग रहा है जिस एरिया में वीक है उसके लिए वो 40 लाने की कोशिश करेगा। तो टेक्निकली स्पीकिंग अगर आपको किसी और को आउटवे करना है, इसका एक बेस्ट एग्जांपल होगा कि आप अपने स्ट्रेंथ पे फोकस करिए, आप अपने कोर कॉम्पिटेंसी पे फोकस करिए, and that is main agenda that we are discussing. तो मेरे को बताओ कॉम्पिटिटिव एडवांटेज आने का कारण समझा क्या मालिक? ओके, तो जय श्री राम मालिक, तोड़ मालिक। ओके, तो मेरे को बताइए कोर कॉम्पिटेंसी समझा कि नहीं समझा मालिक? कोर कॉम्पिटेंसी समझा कि नहीं समझा मालिक? मालिक कोर कॉम्पिटेंसी का कॉन्सेप्ट समझा? तो मेरे को बताओ स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के ये जो 5 स्टेप्स मैंने आपको 1.4 के पेज पे बताए, 1.4 पेज के बताए और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के 5 स्टेप, इसकी वजह से मुझे क्या मिलेगा? कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिलेगा। लेकिन कॉम्पिटिटिव एडवांटेज क्यों मिलता है समझा क्या? कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिलने का कारण है कि वो मेरी कोर कॉम्पिटेंसी बेहतर बनाता है। तो I do think okay, अरे एक बार खाली बता दो यार, मेरा आवाज बरोबर आ रही है ना? मां कसम साला किसी का मेरे को आउटकम नहीं आ रहा है। ओके, और भाई तोड़मान। ओके, और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ओके लॉजिक बैठा मालिक, ठीक है, समझा मालिक, बढ़िया मालिक। ओके, तो अब technically speaking okay most important, अगर मैं इसके बाद जाता हूं, सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का इंपॉर्टेंस क्या, इसी इंपॉर्टेंस के ऊपर अपन बात करते हैं। लेकिन उसके पहले एक छोटे से पैराग्राफ दिए हुए, ओके, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के इंपॉर्टेंस के ऊपर। ये पैराग्राफ खाली आपको समझने है। वापस मैं बोल रहा हूं सर, मैं बुक को बेस क्यों बनाता हूं हमेशा, या इवन इन मेन बैच देखोगे मैं चार्ट फॉर्मेट बनाता हूं, मैं सब लिखता हूं, सारा चीज करता हूं, उसके बाद मैं वापस बुक पे क्यों आता हूं? बुक पे आने का प्राइमरी रीजन ये होता है कि बुक के इसमें से हर, क्योंकि अभी आज के डेट में अपना पैटर्न है एमसीक्यू का। ओके, अगर एमसीक्यू को अपन ध्यान में नहीं रखेंगे तो मां कसम गड़बड़ हो जाएगी। इसीलिए अपने को एक बार ओके कैजुअली हो, कैजुअली भी भले हो, कैजुअली भी हो भले, कैजुअली भी एक बार बुक गो थ्रू हो जानी चाहिए। तो एक बार आपके देखो इंपॉर्टेंस ऑफ स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट 1.4.1 पे आप दो पैराग्राफ देखोगे, ओके, और दो पैराग्राफ के कॉन्टेक्स्ट में आप उसके बाद इंपॉर्टेंस का क्वेश्चन आता है, तो दो पैराग्राफ के ऊपर बात करते हैं। ये दो पैराग्राफ को कॉन्सेप्चुअली समझ लेते हैं। तो सबसे पहले ओके मेरे को एक आंसर क्लोज करिए, फिर मैं बाद में और पास फटाफट तीनों आंसर रिवाइज करवा देता हूँ। ओके, मेरे को पहला आंसर क्लोज करिए कि ऑब्जेक्टिव ऑफ स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट कितने होंगे। तो how many objectives of strategic management are there मालिक? दो। सबसे पहला okay I will be focusing on to achieve competitive advantage, and second okay I will be guiding the company okay in near future. तो सबसे पहले अपन ने कॉन्सेप्ट स्ट्रेटेजिक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज को समझ लिया।
Next point, guiding the company through all the changes in environment. मेरा क्वेश्चन है, चेंजेस इन एनवायरनमेंट क्यों होना चाहिए मालिक? चेंजेस इन एनवायरनमेंट को अपन ने अडेप्ट क्यों करना चाहिए मालिक? अच्छा, क्या एनवायरनमेंट में चेंजेस होंगे, क्या हमारे हाथ की बात है? Answer is no. Okay sir, environment changes example बताइए। पॉलिटिकल सिनेरियो चेंज हो गया, ओके, लीगल सिनेरियो चेंज हो गया, रेगुलेशन चेंज हो गया, कस्टमर का प्रेफरेंस चेंज हो गया यार। ओके, पहले तेरे को एक तरह का कॉन्टेक्स्ट पसंद था, पहले तेरे को वीडियोस पसंद थे, आज के डेट में तेरे को रील पसंद है। तेरे को कच्चा बादाम मेरा काचा बादाम, काचा बादाम मेरा काचा बादाम, चुन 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 चुनरिया, ओके, लगा सावन में पानी, लगा आग में पानी। ओके, अब मेरे को बता, ये तेरे को पसंद आने लगा, ये कस्टमर प्रेफरेंस है भाई। आज के डेट में रील पसंद आने लग गई पब्लिक को। आज के डेट में हमको बड़ा वीडियो नहीं चाहिए, ओके, कोई भी गाने का, हमको एक छोटा सा गाने का वीडियो चाहिए जो एकदम मां कसम 1-1.5 मिनट के अंदर मां कसम तोड़ लेके आ जाए मालिक, अपने अंदर तोड़, ओके, रोंगटे खड़े कर दे, मां कसम जिंदगी जिए हम लोग। ओके, कस्टमर प्रेफरेंस, मैं क्या करूं, मैं 50 बार तुमको बोलूंगा सालो रील मत देखो। आपको और मुझे सबको मालूम है कि अपन रील, एक रील देखने बैठते हैं, उसके बाद मां कसम कितने रील देख लेते हैं वो एक 15-20 मिनट में। यानी वो 15-20 मिनट अगर देखा जाए तो टेक्निकली अपन वेस्टेज ऑफ टाइम कर लेते हैं कितनी बार। तो कितनी बार आप मेरे को बताओ, होता है कि नहीं होता है? टेक्निकली कितनी बार ऐसे हो जाता है कि आपका वेस्टेज ऑफ टाइम हो जाता है। फिर भी ओके पब्लिक रील क्यों बनाता है? फिर भी पब्लिक रील क्यों बनाता है? टेक्निकली क्या कारण है रील बनाने का? रील बनाने का कारण एकदम सिंपल है, कस्टमर प्रेफरेंस चेंज हो गया है। अभी अगर मेरे को बताओ कि मैं कितना भी करूंगा और मैं रील के अंदर नहीं होता हूं, क्या मेरा बिजनेस मॉडल सक्सेसफुल हो पाएगा? Answer is no. तो मेरे को बताओ, आज मैं अगर रील बनाना है तो क्या मैं खुशी से रील बना रहा हूं या मां कसम जबरदस्ती रील बना रहा हूं? ओके, आज मैं खुशी से रील नहीं बना रहा। ओके, लॉजिकली देखो, एक खुशी से रील बनाना वो एक अलग कॉन्सेप्ट था, लेकिन मेरे को भाई अगर आज मैं रील नहीं बनाऊंगा तो मैं बिजनेस में नहीं रह पाऊंगा ना रे। अगर आज मैं इस चीज के बारे में जानूंगा नहीं, क्या नहीं करूंगा, तो मैं बिजनेस के सर्वाइवल कैसे देखूंगा मालिक? तो हर चीज को लॉजिकली आपको देखना है कि चेंजेस इन एनवायरमेंट। तो मालूम है एक बहुत बड़ी कहावत है, okay, survival of the fittest, ये स्टेटमेंट आप सबने सुना होगा। क्या सुना होगा बेटा? Survival of the fittest. Okay, सुना है कि नहीं सुना है मेरे को बताओ? सर्वाइवल ऑफ the fittest सुना है कि नहीं सुना है बेटा? सर्वाइवल ऑफ the fittest ये सुना ही होगा। अब मेरे को बताओ, सर्वाइवल ऑफ the fittest वाला जो स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट में फिटेस्ट कौन है? फिटेस्ट कौन है? फिटेस्ट कौन है? फिटेस्ट कौन है? Fittest is not a large organization. Fittest is not a small organization. Fittest is, okay, fittest is not a concept. Fittest is the person who adapt the changes. अगर मैं चेंजेस अडेप्ट नहीं किया, I will not be surviving this environment. And this is exactly what you should keep in mind. तो ये स्टेटमेंट याद रखना, survival of the fittest. Who is the fittest person here? Fittest is not the large organization. Fittest is not any other organization. Fittest is the organization which actually adapt the changes. और यही स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट आपको सिखाता है। यानी स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट सिर्फ आपकी कोर कॉम्पिटेंसी नहीं बनाता, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट आपको फिट भी करता है, फिट भी करता है for the changes in environment. Bharat माता की तोड़, भारत माता की जय, तोड़ मालिक, समझ में आया मालिक? तो भारत माता तोड़ मालिक। ओके, इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी मैनेजमेंट पैराग्राफ देखिए मालिक। <clears throat> Formulation of strategies and their implementation, okay, page number 1.5 में मालिक, 1.5 पे मालिक। Formulation of strategies and their implementation have become essential for all organization for their survival and growth in the present turbulent business environment. जो करंट बिजनेस एनवायरनमेंट में है तो आपको स्ट्रेटजीज को फॉर्मुलेट करना पड़ेगा, उनको इंप्लीमेंटेशन करना पड़ेगा बहुत सही तरह से। लेकिन इसके बाद वाला स्टेटमेंट देखिए जो सबसे तोड़ आ रहा है आपके लिए, ये याद रखना, survival of the fittest as propagated by Charles Darwin is the only principle of survival of organization where fittest are not the largest or strongest organization but those who change or adapt successfully to the changes in business environment. Okay, तो आपको और एक नाम याद रखना पड़ेगा मालिक, okay, Charles Darwin. Charles Darwin का स्टेटमेंट क्या है? चार्ल्स डार्विन का स्टेटमेंट क्या है? चार्ल्स भाई साहब अपने को क्या बताते हैं? सर्वाइवल ओके ऑफ फिटेस्ट ये बताते हैं, और इसमें फिटेस्ट कौन है ये बताते हैं मालिक। सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट ये स्टेटमेंट किसने दिया? चार्ल्स ने दिया, चार्ल्स डार्विन ने। Charles Darwin says okay survival of the fittest. Okay, and technically speaking क्या है? Business follows the war principle. Business follows the war principle, win or lose, and only a small number of case, okay, win-win situation arise. Okay, small number of case छोड़ दे, win-win कभी नहीं होता है, win-win कभी नहीं होता है। Hence, each organization has to build its competitive advantage over its competitor in business warfare in order to win. तो अगर आपको जीतना है तो भाई साहब आपको कॉम्पिटिटिव एडवांटेज लाना पड़ेगा। This can be done only following the process of strategic management. Strategic analysis करिए, implementation formulation करिए, evaluation and control करिए strategies को। Control करिए मतलब क्या करिए? Evaluation करके corrective actions लीजिए। Control करना मतलब corrective actions लेना, Control करना मतलब corrective actions लेना। भारत माता की जय। समझ में आया मालिक? कंट्रोल करना मतलब करेक्टिव एक्शंस लेना, ये लॉजिक आप दिमाग में रखिए। तो मेरे ख्याल से इधर तक का टेक्निकली लॉजिक आपको दिमाग में बैठ गया। ओके, तो मेरे ख्याल से मैं ये देख रहा हूं कि भाई यार इंपॉर्टेंस ऑफ SM का स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का लॉजिक बैठा। अब आते हैं okay, what are the importance of strategic management, okay, how many benefits are there. ये ऑलमोस्ट टेक्निकली जो पुराना आपका आंसर था उसी आंसर के लाइन पे है, तो इसमें आपको ज्यादा चेंजेस नहीं मिलेंगे जो नवंबर 23 दे चुके हैं। जो आगे वाले May 24 पहली बार दे रहे हैं, आपके लिए आंसर पहली बार ही आने वाला है, आपको कोई कंसर्न नहीं है। ये बैच में थोड़ा सा वैसा डिस्कशन हो सकता है मेरे से। रीजन सिंपल है क्योंकि इस बैच का एजेंडा ही है कि नवंबर 23 और May 24 students okay exam oriented के इसमें है, तो ऐसा हो सकता है कि बहुत बार मैंने डिस्कशन ऐसा हो जाए कि नवंबर 23 में ये नहीं था, May 24 में ये पॉइंट है। पर टेक्निकली आप इस चीज को उस वे से लीजिए कि भाई यार इधर कहीं ना कहीं अपने को भूलने की संभावना या याद रखने की संभावना उस कंटेक्स्ट से हो सकती है।
ओके, तो अपना क्वेश्चन आता है sir what are the benefits of SM। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान में रखना है 7 बेनिफिट है। तो मैं आपको पहले 7 बेनिफिट बताता हूं, फिर टेक्स्ट बुक से जाते हैं अपन। ओके, 7 बेनिफिट क्या क्या है। सबसे पहला, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट हमें क्या देता है? स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट हमें डायरेक्शन देता है। क्या देता है मालिक? डायरेक्शन देता है। Everybody clear? Okay, अब सर डायरेक्शन कैसे देता है मेरे को बताओ। स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के कितने स्टेप्स है, स्टेजेस है? 5 है। मेरे को बताओ पहला स्टेज क्या है? क्या हमें वो विजन बताता है? क्या वो हमें मिशन बताता है? क्या हमें गोल्स बताता है? क्या हमें ऑब्जेक्टिव्स बताता है? मेरे को बताओ क्या vision, mission, goals and objectives एक डायरेक्शन जैसा ही नहीं हुआ? ओके, यानी मुझे कहां पहुंचना है, कहां जाना है, अगर वो मुझे मालूम ही नहीं होता तो मैं कुछ आगे क्या करता। तो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का सबसे पहला बेनिफिट है डायरेक्शन बताता है। क्या बताता है मालिक? डायरेक्शन बताता है। आत्मा भारत माता की जय। समझ में आ रहा है मालिक? Second scenario, okay, most important. Okay, मेरे को बताओ स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट कैसा है? स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोएक्टिव है या रिएक्टिव है? टेक्निकली स्पीकिंग वो आपका कहना होगा सर ये प्रोएक्टिव भी है रिएक्टिव भी है, क्योंकि अगर आप पांचवा स्टेज देखोगे तो उसमें रिएक्टिव भी आ रहा है मालिक। ओके, लेकिन आप देखो मेनली ये एम्फेसाइज किस पे करता है? मेनली एम्फेसाइज करता है प्रोएक्टिवनेस पे। इवन वो रिएक्टिव कर रहा है लेकिन रिएक्टिव भी प्रोएक्टिवली करवा रहा है। आप समझ रहे हो? यानी वो बोलता है प्लान वे से रिएक्टिव करो ना, यानी अगर आपको चेंजेस आए, यानी वो बोलता है पांचवा स्टेप करो, पांचवा स्टेप करो, पांचवा स्टेप रिएक्ट करो, वो बता रहा है। तो कहीं ना कहीं आपको ये समझना है ये जो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का फायदा है ये हमें प्रोएक्टिव बनाता है। अच्छा, वैसे मेरे को एक आंसर दीजिए मालिक। Okay, I am expecting this answer, I will be waiting. एक अगला पॉइंट बताने के बाद, क्योंकि अपना यूट्यूब पे चल रहा है तो यूट्यूब पे एक 15-20 सेकंड आगे पीछे चलते रहता है। तो मेरे को आप बताइए, ओके, प्रोएक्टिव बेटर है या रिएक्टिव बेटर है? Undoubtedly blend of proactive reactive better है, ये तो मेरे को भी मालूम है, ये आपको भी मालूम है, इसके ऊपर डिस्कशन नहीं है। लेकिन मैं अगर बोलूं प्रोएक्टिव और रिएक्टिव इन दोनों में से बेटर कौन है, मैं आपको क्वेश्चन पूछूं प्रोएक्टिव और रिएक्टिव इन दोनों में से बेटर बताइए, इन दोनों में से आप ब्लेंड मत बताइए, तो इन दोनों में से बेटर कौन सा है ये आप लिखिए। मैं अगले पॉइंट पे जा रहा हूं, वापस वो जब डिस्कशन में आएगा तो मैं उस टाइम पे आ जाऊंगा। तो ब्लेंड ऑफ प्रोएक्टिव, अच्छा आंसर आ भी गया, ओके आ भी रहा है। तो proactive is better, proactive is better और reactive is better. Okay guys, sir की बुक्स में जो रेड मार्क्स हो रहे थे वो अपनी नोट्स में नहीं हो रहे हैं ना? क्यों नहीं हो रहे? रेड मार्क्स सब में दिए हुए हैं। ओके, मैंने कोई अपनी मेरी अलग बुक बनाई है, आपकी अलग बुक बनाई है, ऐसा नहीं है भाई। अरे अपनी बुक सेम है, आपके पास जो बुक्स है वो सेम है भाई। ओके, अरे मां कसम। ओके, क्या है क्या भाई? अच्छा आपने ये भाई ये सब सेम है बरोबर, मैंने कलर मार्क किए, इंपॉर्टेंट वाले पॉइंट्स मैंने हाईलाइट किए हुए बरोबर, सब जगह किए हुए। मतलब ये टाइम के इसमें एक एक एलिमेंट कवर करके it took time, इसीलिए टाइम लगता भाई। अच्छा, तो मोस्ट प्रोबेबली सबके आंसर आ गया प्रोएक्टिव होने चाहिए। समीर बोल दिया, वैभव बोल दिया, Vaishnavi, okay, Lavish, okay, Madhur, Bhavya, Ashish, perfect. Okay, यानी ऑलमोस्ट मोटा मोटी सारे जन का आंसर आ रहा है कि प्रोएक्टिव होना चाहिए। तो अगर मैंने आपको कभी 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 मैंने आपको ये बोला, कभी मैंने आपको ये टेक्निकली आंसर बोला कि भाई साहब ओके, कभी मैंने आपको टेक्निकली आंसर ये बोला ओके कि प्रोएक्टिव और रिएक्टिव दोनों में से बेटर कौन सा है, तो आपका आंसर होना चाहिए प्रोएक्टिव। ओके, लेकिन मैंने बोला ओके स्ट्रेटजी में प्रोएक्टिव रिएक्टिव, ओके बेस्ट कौन सी है, बेस्ट कौन सी है, तो आपका आंसर आना चाहिए ब्लेंड ऑफ प्रोएक्टिव रिएक्टिव। अगर मैं आपको पूछता हूं ये दोनों में से बेटर कौन सी है, तो आपका आंसर हमेशा रहेगा प्रोएक्टिव। मैं बोलूंगा ओके बेस्ट कौन सा है, बेटर कौन सा है, ओके बेटर कौन सा है, बेटर कौन सा है, ओके, तो आपका आंसर रहेगा blend of proactive reactive. Everybody clear मालिक? ओके, तो टेक्निकली आंसर ये पॉइंट आप देखिए मालिक, ये पॉइंट आप देखिए। ओके, मेरे ख्याल से मालिक क्लियर है, क्लियर? ओके, तो भारत माता की जय। लॉजिक समझिए, देखिए अगर रिएक्टिव आप बोलोगे रिएक्टिव अच्छा है, आपके दिमाग में अगर ऐसा आया होगा रिएक्टिव अच्छा है, तो देखो रिएक्ट मैं ऐसा बोल ही नहीं रहा हूं रिएक्टिव नहीं करना चाहिए, मैं बोल रहा हूं रिएक्टिव करना चाहिए, लेकिन बेस्ट कौन सा है, प्रोएक्टिव, प्लान करके जाना चाहिए। ओके, तो अब मेरा पहला पॉइंट, पहला बेनिफिट क्या हुआ मेरे को बताओ। एसएम क्या देता है मुझे? डायरेक्शन देता है। सेकंड सिनेरियो, मुझे एसएम क्या करवाता है? एसएम मुझे ऑल टुगेदर क्या करवाता है? मुझे प्रोएक्टिव रखवाता है इंस्टेड ऑफ रिएक्टिव। एसएम मुझे क्या रखवाता है? Proactive instead of reactive. Everybody clear मालिक? तोड़ मालिक, समझ में आया? तीसरा सिनेरियो, एसएम मुझे फ्रेमवर्क देता है। एसएम मुझे क्या देता है बेटा? फ्रेमवर्क देता है ना। What is the technical point of framework? When I am discussing of the framework, okay, please understand, okay, जब अपन 5 स्टेप्स करते हैं तो मेरे को बताओ क्या डायरेक्टली जाते हैं या एनालिसिस करके जाते हैं? एनालिसिस करके जाते हैं। ओके, स्ट्रेटजी अपन ब्लाइंडली सिलेक्ट करते हैं स्ट्रेटजी या एनालिसिस करके करते हैं? एनालिसिस करके करते हैं। अब मेरे को बताओ एनालिसिस करके किया तो मेरे को वो समझ में आएगा कौन से मार्केट में जाना है, कौन सा प्रोडक्ट लॉन्च करना है, कौन सी इंडस्ट्री में जाना है, कौन सा एक सेगमेंट देखना है, कौन से सेगमेंट में हमें कैसी मार्केटिंग करनी है, यानी एग्जैक्टली अपने को समझेगा कि हमको करना क्या है, यानी हमें क्या दिया जाएगा मालिक, फ्रेमवर्क दिया जाएगा। Are you getting the point? Okay, framework दिया जाएगा। That is your third advantage to be taken care of. Framework हमें मिलेगा, फ्रेमवर्क अपने को दिया जाएगा। ओके, जिसके ऊपर की मार्किंग अपन बाद में करते हैं, मार्किंग को अपन अभी अभी टाइम नहीं डालते, पहले अपन आंसर को रटने की कोशिश करते हैं। आत्मा डन। ओके, नेक्स्ट पॉइंट, मेरे को बताओ क्या फ्यूचर सर्टन है या अनसर्टन है? ओके, आपका भी या मेरा भी, किसी का भी फ्यूचर ले लो, किसी का भी फ्यूचर सर्टेनिटी से रहता है क्या? नहीं, फ्यूचर हमेशा अनसर्टन होता है। अब मेरे को बताओ क्या स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट किया तो क्या मैं जो अनसर्टेनिटी है फ्यूचर की, क्या मैं उसको फेस करने के लिए रेडी होता हूं मालिक? Answer is yes. Sir कैसे? पांचवा स्टेप, ओके, इवैल्यूएशन करने बोलता है मालिक, ये इवैल्यूएशन करने बोलता है, इवैल्यूएशन करके आपको फेस करने बोलता है। ओके, यानी ये बोलता है कि भाई हमेशा आप एक्टिव रहिए, जो भी अनसर्टेनिटी है उसको डील करिए। अनसर्टेनिटी यानी देखो एक नजरिया ऐसा हो सकता है, कोई बोलेगा ये अपॉर्चुनिटी है, कोई बोलेगा ये थ्रेट है। आप थ्रेट को भी अपॉर्चुनिटी कर सकते हो। मेरे को बताओ कोविड बिजनेस के एंगल से क्या था? बहुत जन के एंगल से कोविड एक थ्रेट था बिजनेस के एंगल से, लेकिन don't you think बहुत जन के लिए कोविड एज ए अपॉर्चुनिटीज आ गया?
टेक्निकली teaching इंडस्ट्री में ले लो मालिक, teaching इंडस्ट्री में ओके कोविड के पहले फेस टू फेस क्लासेस बहुत ज्यादा एम्फेसाइज थी, लेकिन भाई कोविड होने के बाद फेस टू फेस की जगह ये ऑनलाइन इंडस्ट्री का कितना आपको नहीं लगता है ऑनलाइन इंडस्ट्री में ज्यादा एम्फेसाइज आ गया मालिक? And that is where exactly technicality comes into picture. तो भारत माता की जय, लॉजिक समझिए। ओके, किसी के लिए अपॉर्चुनिटी होगी, किसी के लिए थ्रेट होगा, आपके देखने का नजरिया है। अगर कोई बोलेगा सर ये थ्रेट है, तो आप उसको एज ए अपॉर्चुनिटी लेके काम कर सकते हो, और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट यही करवाता है। तो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट बोलता है जो अनसर्टेनिटी है उसको आपको स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट क्या दिखवाता है। अगर मैं ये बात स्ट्रेच करता हूं तो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट वो जो अनसर्टेनिटी है ना उसमें एक अपॉर्चुनिटी ढूंढ के देगा। अगर स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट अपन करते रहे तो अपने को अपॉर्चुनिटी ढूंढ के देगा। भारत माता की जय। तोड़ मालिक, आत्मा क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट, ओके मेरे को बताओ क्या गलती हो सकती है अगर अपन कुछ प्लान करके नहीं जावे, क्या गलती हो सकती है? और क्या वो गलती बहुत महंगी पड़ सकती है? आंसर is yes मालिक, बहुत महंगी, मतलब तोड़ महंगी पड़ सकती है। अरे मां कसम तुम्हारी लग जाएगी, ऐसी गलती हो जाएगी, साला स्ट्रेटजी गलत हो गई, कुछ गलत हो गया, बिना एनालिसिस किए तुम गए, ओके गया साला मार्केट में तुम जाओगे और निकल जाओगे यार। अब इस केस में ये गलती से आपको बचाएगा स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट। स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट एक फेज देगा जिसमें ये बोलेगा आपसे गलती होने की संभावना नहीं होगी। यानी स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट मुझे क्या देगा? कॉर्पोरेट डिफेंस मैकेनिज्म देगा। क्या देगा बेटा? Corporate defence mechanism. Sir corporate defence mechanism avoid costly mistake in future related to market, related to product, कौन से मार्केट में जाना है, कौन से प्रोडक्ट में जाना है, ये गलती ना हो, इसके लिए कॉर्पोरेट डिफेंस मैकेनिज्म देगा। ओके, तो 5 बेनिफिट्स तो मेरे ख्याल से तोड़ बैठ गया आपके दिमाग में। वापस फटाफट कीवर्ड पे फोकस करता हूं मैं। सबसे पहले मुझे क्या देगा? वो डायरेक्शन देगा। एवरीबॉडी क्लियर? सेकंड सिनेरियो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो मुझे प्रोएक्टिव बनाएगा। तीसरा पॉइंट मुझे 1 2 3 4 5 ऐसे फ्रेमवर्क देगा। चौथा पॉइंट है मुझे बताएगा कि भाई यार बॉस किसके, ओके जो अनसर्टेनिटी है फ्यूचर की उसको कैसे फेस करना चाहिए और उसमें अपॉर्चुनिटी कैसे ढूंढनी चाहिए। पांचवा मुझसे गलती होने से रोकेगा, यानी यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट आएगा, ये कॉर्पोरेट डिफेंस मैकेनिज्म जैसा काम करेगा। कॉर्पोरेट डिफेंस मैकेनिज्म, एंटीवायरस रहता है ना, वह अपने अपने के लिए जो वैक्सीन लेते हैं, वैसे कॉर्पोरेट डिफेंस मैकेनिज्म करके काम करता है। छठा, क्या ये अगर मैंने फॉलो किया क्या मेरा बिजनेस और लंबा चल सकता है? Answer is yes. Sir business लंबा चलने का कारण मेरे को बताओ, मैं खाली प्रोएक्टिव है या रिएक्टिव भी है? रिएक्टिव भी है। तो बिजनेस लंबा चलने का कारण है कि रिएक्टिव अडेप्ट हो जाता मालिक। एंड सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट, इसके बाद और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है सर, ये आपने अभी थोड़ी देर पहले मैंने आधे घंटे के पहले जब शुरुआत की थी लेक्चर की, जो स्टार्टिंग के 15 मिनट समझाया, वो कॉन्सेप्ट स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट मेरी क्या डेवलप करता है? कोर कॉम्पिटेंसी, और उसकी वजह से मुझे क्या मिलता है? Competitive advantage. Everybody clear? तो आपका कॉन्सेप्ट यहां पर क्या आता है मालिक? आपका कॉन्सेप्ट यहां पर आता है, सबसे पहले कुछ कीवर्ड्स को देख लेते हैं, ओके सात एडवांटेज देख लेते हैं, फटाफट आंसर क्लोज करिए। Strategic management gives direction of the company to the company to move ahead.
क्योंकि गोल्स एंड मिशन सब डिफाइन करता है, गोल्स, विजन, मिशन ये भी डिफाइन करता है। Second, strategic management helps organization to be proactive instead of reactive in shaping the future. Organizations are able to analyze and take actions instead of being mere spectator. तो आपको भाई प्रोएक्टिव बनाता है। तीसरा, strategic management provides framework for all major business decision. Okay, जो भी बिजनेस डिसीजन है, कौन से बिजनेस में रहना है, कौन सा प्रोडक्ट चाहिए, कौन सा मार्केट चाहिए, कौन सी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी चाहिए, कौन सा इन्वेस्टमेंट है, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है मालिक, ये आपको ऑल टुगेदर बताता है। उसके अलावा स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट, ओके, सबसे तोड़ चीज प्रिपेयर करता है सर क्या, ओके भाई ऑर्गेनाइजेशन को फेस the future करने के लिए रेडी करता है। ओके, यानी वो क्या बताता है, ओके, वो पाथ फाइंडर है for opportunities in the market. Okay, जो आपकी अनसर्टेनिटी है उसको फेस करने के लिए देता है। Next point, it acts like a corporate defence mechanism. आपके मिस्टेक्स होने की चांसेस कम होगी, और ये मिस्टेक्स कॉस्टली होती है मालिक, ताकि प्रोडक्ट, अरे अगर गलत प्रोडक्ट चुन लिया तो मां कसम साला बहुत लंबा इंपैक्ट हो जाएगा यार। ओके, उसके अलावा strategic management helps to enhance longevity of the business. अपना बिजनेस लंबा कैसे कर सकते हैं, लंबा समझ में आ रहा है, और लॉन्ग कैसे कर सकते हैं। ओके, अपने बिजनेस केस में कंपटीशन को सर्वाइव कैसे कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म में, लॉन्ग रन में हम कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं। With the stage of competition dynamic environment, it may be challenging for organization to survive in the long run. And strategic management helps organization to develop certain core competencies and competitive advantage. Okay, जिसकी वजह से सर्वाइवल एंड ग्रोथ तोड़ होगा मालिक। तो मेरे ख्याल से 7 एडवांटेज तोड़ क्लियर है। ओके, और एक चीज मैं आपको बता दूं, हो सकता है आप इसमें से कोई बंदा रहेगा जो नवंबर 23 आया होगा, उसको मैंने आपको ये चीज बताई है, पर मैं ये 2-4 बार रिपीट करूंगा। क्या आपको लग रहा होगा सर आंसर तो ये सेम है, तो ठीक है ना, ऐसी चीजें अवॉइड कर सकते हैं, पर मैंने आपको क्या बोला, हो सकता है एक हाथ लाइन को चेंज मिले आपको, तो प्लीज मेक it sure आप इसको सही एंगल से लेना मालिक। ओके, एक हाथ लाइन भी ऊपर नीचे आ गया ना गड़बड़ हो सकती है मालिक, एक हाथ लाइन भी ऊपर नीचे आ गया ना गड़बड़ हो सकती है, तो आराम से समझना, आराम से लेना। मतलब भले ही वो आपको लग रहा है कि भाई सेम है, ठीक है, पढ़ते रहिए यार, क्या क्या होएगा, ज्यादातर एक 5-10 मिनट में आपका वापस सिमिलर आंसर हो जाएगा, पर दिमाग में वापस रटना, वापस आंसर तो पढ़ना है ना मालिक, वापस एग्जाम तो देनी है मालिक। तो भाई साहब, तो अभी तक स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में दूसरा क्वेश्चन क्लियर है मालिक। तीसरा क्वेश्चन स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का जो आता है, that is called limitations of strategic management. Sir what are the limitations of strategic management? ये सबसे पांच सा आंसर है, ये बहुत थोड़ी सी आंसर है। सबसे पहला मेरे को बताओ, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट करते वक्त हम किसका एनालिसिस करते हैं? एनवायरनमेंट का। क्या एनवायरनमेंट का एनालिसिस करने के बाद हम लोग को कॉन्फिडेंस आ जाएगा? Answer is yes. लेकिन क्या एनवायरनमेंट जैसे हमने सोचा है वैसा ही रहेगा? क्या एनवायरनमेंट वैसा ही रहने वाला है? Answer is no, not at all, not. अरे एनवायरनमेंट में चेंजेस होगा यार, मैंने आपको बताया पॉलिटिकल चेंजेस हो सकता है, कस्टमर प्रेफरेंस में चेंजेस हो सकता है, अरे सोशियो कल्चरल एनवायरनमेंट चेंज हो सकता है यार। Okay, it can also socio cultural environment मालूम है ना, पॉपुलेशन का जो स्ट्रक्चर है उसमें चेंजेस आपको मिल सकते हैं यार, पॉपुलेशन का जो डेमोग्राफिक ग्रुप है उसमें चेंजेस मिल सकते हैं यार। ओके, कोई भाई यार कहीं पर भी कुछ भी हो सकता है, कभी पॉपुलेशन का इधर उधर हो गया, आप क्या करोगे, आपका एनवायरनमेंट चेंज हो सकता है मालिक।
And that is exactly what we are discussing here. तो भाई साहब ओके, अपन कितना भी कर ले तो भी एनवायरमेंट डायनामिक है, एनवायरमेंट टर्बुलेंट है, इसकी वजह से प्रॉब्लम आती है। सेकेंड सिनेरियो, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट, आप समझिए, पॉइंट समझिए, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट एक कॉस्टली कॉन्सेप्ट है सर। कॉस्टली कॉन्सेप्ट मतलब ये जो 5 स्टेप करना है, सोच समझ के बताइए, इसमें जो एनालिसिस करना है। अच्छा, विजन, मिशन, गोल्स, ऑब्जेक्टिव्स मैं बता दूंगा, मैं बनाऊंगा एक्चुअली, ओके, मेरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, लेकिन मेरे को बताओ एनालिसिस करके मुझे बताना कि मार्केट में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, ये कौन मदद करेगा? Who will do the analysis for me मालिक? ओके, मेरे को बताइए, अपन खुद एनालिसिस करेंगे या मुझे कोई एक्सपर्ट को अपॉइंट करना पड़ेगा? सोच के बताइए, सोच के बताइए, अपन खुद एनालिसिस करेंगे या एक्सपर्ट को अपॉइंट करना पड़ेगा? एक्सपर्ट को अपॉइंट करना पड़ेगा मालिक टेक्निकली। तो जब एक्सपर्ट को अपॉइंट करना पड़ेगा, आपको क्या लगता है क्या एक्सपर्ट फ्री में बैठा हुआ है क्या, ये एनालिसिस फ्री में करके देगा क्या? आंसर is no, cost लगती है मालिक। क्या स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट करते हुए क्या अपना करंट बिजनेस भी अपना आगे पीछे हो सकता है? आंसर is yes. जब स्ट्रेटेजी बनाते हैं तो करंट बिजनेस को भी हैम्पर होता है मालिक। स्ट्रेटेजी बनाना काफी नहीं है, स्ट्रेटेजी को इंप्लीमेंट करना बहुत बड़ा चैलेंजिंग टास्क है। आप देखोगे चैप्टर 5 में, ओके, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर में चेंजेस होते हैं तो आपके बिजनेस को हैम्पर होता है, और बिजनेस को हैम्पर कर दिया, ओके, वो भी तो कॉस्ट इनकर होगी ना। मत अरे business loss is nothing but an opportunity loss नहीं यार, कॉस्टिंग में पड़ा होगा ना मालिक भाई साहब। ओके आपका भाई, तो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट कौन सा प्रोसेस बेटा? कॉस्टली प्रोसेस है। तीसरा scenario, strategic management time consuming भी है सर, टाइम कंज्यूमिंग। ओके, मेरे को बताइए क्या एनालिसिस करना आपके बाएं हाथ का खेल है क्या? अरे भाई साहब एनालिसिस कर लिया आपने, एक्सपर्ट को भी लाया, लेकिन एक्सपर्ट एनालिसिस करता है, जब तक वो अपने को रिपोर्ट देता है क्या तब तक चेंज इन एनवायरनमेंट आ जाता है? आंसर is yes भाई, कितनी बार ऐसा होता है, अरे यार कल का एनवायरनमेंट क्या होगा, अगले दिन का एनवायरनमेंट क्या होगा। और इसमें मैं बेहतरीन एग्जांपल दूं तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट लास्ट 5 साल में क्या हालत हुई है। अब देखो महाराष्ट्र गवर्नमेंट का 5 साल का अगर पूरा एनालिसिस करोगे, पिछले 5 साल का महाराष्ट्र गवर्नमेंट, खासकर अभी जो महाराष्ट्र से बाहर से है उनको मालूम नहीं रहेगा, लेकिन गूगल पे सर्च मारना कि पिछले 5 साल महाराष्ट्र गवर्नमेंट का कैसा रहा। अरे बहुत डायनामिक रहा। अरे आज ये गवर्नमेंट, अगले दिन वो गवर्नमेंट, अगले घंटे वो गवर्नमेंट चेंज हो रही है भाई साहब। तो मेरे को बताओ यार, अपन पूरा एनालिसिस करते हैं और उसके बाद रिपोर्ट देते हैं, रिपोर्ट के बेसिस पर अपन डिसीजन लेंगे। अरे यार ओके, एनवायरनमेंट चेंज हो जाएगा। तो एक्सपर्ट ऐसा नहीं करता, एक्सपर्ट इसको एनालाइज करता है, इसके बाद इसके प्रेडिक्शन भी देखता है, इसके इसमें क्या हो सकता है ये भी देखता है। आत्मा क्लियर समझ में आ रहा है मालिक? तो भारत माता की जय तोड़ मालिक, समझ में आएगा मालिक? तो thank you प्रेम भाई। तो प्रेम भाई चाय लेके आए, चाय चाय। प्रेम, आपको कोई भी दिक्कत आई प्रेम आपको असिस्ट करेगा मालिक। आप कहीं पर भी टेक्निकल इश्यू आए, आप जो ग्रुप में ज्वाइन हुए उसमें प्रेम है, पारस है और हुली है। ओके, आप तीनों में से किसी को भी कम्युनिकेट कर सकते हो। याद रखिए टेक्निकली कुछ भी इश्यू आया, टेक्निकली कुछ भी प्रॉब्लम आया, ओके, आपको टेक्निकली बोल रहा हूं, कॉन्सेप्चुअली नहीं, कॉन्सेप्चुअली मेरे से कम्युनिकेट करना है। टेक्निकली कुछ भी प्रॉब्लम आया तो प्रेम है, पारस है, हुली है, ये तीनों पंटर लोग हैं अपने, ये तीनों आपको असिस्ट कर लेंगे, तोड़ असिस्ट कर लेंगे मालिक। ओके, तो बढ़िया थे मालिक। ओके, तो मेरे को बताइए, ओके, तो अब मेरे को, अरे यार, तो इसका मतलब टाइम कंज्यूमिंग कॉन्सेप्ट है। ओके, एंड चौथा सिनारियो एकदम तोड़ पॉइंट है यार। मेरे को बताओ, अगर मैं ऑर्गेनाइजेशन ए हूं और मैंने स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट किया, क्या ऑर्गेनाइजेशन बी चुमू है?
क्या बी ऑर्गेनाइजेशन चोमू है क्या? Answer is no. B organization Chomu नहीं है मालिक। बी ऑर्गेनाइजेशन भी तो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट करेगा ना मालिक। ओके, बी ऑर्गेनाइजेशन भी तो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट करेगा। अब मेरे को बताओ, ओके, अगर वो भी स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट करेगा, वो भी प्रोएक्टिव रहेगा, अरे क्या चोमू बना चल रहा है, मैं भी स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट करेगा, वो भी स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट करेगा, तो प्रॉब्लम क्या मालूम क्या इसमें? ऐसा होगा कि सामने वाले की स्ट्रेटजी मुझे कैसे समझेगी फिर? अच्छा मेरे को बताओ, क्या स्ट्रेटजी जो अपन डिसीजन लेते हैं, क्या अपन इसे ओपन में लेते हैं, अरे ये मेरी स्ट्रेटजी है, ये मेरी स्ट्रेटजी है, ऐसा अपन बोलते जाके, अरे मैं ये स्ट्रेटजी करने वाला हूं, ये मेरी स्ट्रेटजी करने वाला हूं, क्या मैं ऐसा जाके बोलूंगा? ओके, यानी स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में स्ट्रेटजी का डिसीजन कैसे लिया जाता है? ओके, खुलेआम या बंद कमरे में? यहां पर बंद कमरे का लॉजिक समझना भाई, बंद कमरा मतलब तो आप मैनेजमेंट डिस्कस कर रहे हैं आपस में, कोई भी, क्योंकि क्या है कभी कभी कोई कुछ भी सोच सकता है भाई, मेरी तो कोई सोच में कोई चेंज नहीं है, लेकिन मैं जब कोई क्लास में पढ़ाता हूं तो मैंने देखा पब्लिक हाजिर थी, बंद कमरे बंद कमरा, अरे क्या है मतलब मैं टेक्निकली पढ़ा रहा हूं ना भाई। ओके, तो भाई साहब अपने लॉजिक में, ओके, तो मेरे को बताइए आप यार वो बंद कमरे में कोई डिसीजन लेगा, अब मुझे कैसे मालूम पड़ेगा? क्योंकि अगर मुझे रिएक्ट करना है तो मुझे उसके डिसीजन के बारे में मालूम होना चाहिए ना यार। अगर मुझे रिएक्ट करना है तो उसके डिसीजन के बारे में मालूम होना चाहिए ना। बस मैक्सिमम डिसीजन उनके बंद कमरे में हो रहे हैं, तो साला उसके डिसीजन मुझे कैसे मालूम पड़ेंगे मालिक? ओके, कॉन्फिडेंशियल होना चाहिए, परफेक्ट कॉन्फिडेंशियल होना चाहिए। अच्छा ओके, देखो वैभव ने क्या बोला, कॉन्फिडेंशियल होना चाहिए, लेकिन फिर अपना स्टडी मैनेजमेंट फेल होगा अगर अपने को मालूम ही नहीं पड़ेगा एनवायरनमेंट में क्या हो रहा है या कॉम्पिटिटर क्या कर रहा है। अच्छा, कॉम्पिटिटर क्या कर रहा है ये मालूम ही नहीं पड़ेगा, तो मेरे को बताओ फिर मैं कैसे करूंगा काम, मैं कैसे अपनी स्ट्रेटजी बनाऊंगा, ये तो गड़बड़ हो जाएगी मेरे लिए। ये ब्लैक टी जैसी है, पानी वाली चाय, दूसरा कुछ नहीं है। ओके, तो मेरे को बताओ टेक्निकली स्पीकिंग कैसे कैसे पॉसिबल होगा? ओके, मेरे को बताओ, अगर मेरे को बताओ, मेरे को कुछ स्ट्रेटजी बनानी है, क्या मुझे कंप्यूटर क्या करने वाला है ये पता होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? मुझे अगर स्ट्रेटजी बनानी है, ओके, मेरा कंप्यूटर क्या कर रहा है ये पता होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? मेरे को एक चीज एकदम आराम से बताइए, पता होना चाहिए, लेकिन कैसे पता होगा? बंद कमरे में वो डिसीजन ले रहा है, यही दिक्कत है। चार limitation of strategic management. Okay, जो भी पंटर लोग हैं इसमें से अगर आप देखोगे तो बाकी ऑलमोस्ट मोटा मोटी सेम है, लेकिन मसाले में चेंजेस किए हुए हैं, तो मसाले के ऊपर फोकस करना पंटर को। ओके, जो भी पिछला आइटम दे चुका है कॉन्सेप्चुअली सारी चीजें सेम है, लेकिन मसाले में चेंज है। ओके, ये देखिए, ओके, ये एक मीम देखिए जो मैंने बनाया हुआ है, आपको समझेगा भाई साहब। आप मेरे को बताओ क्या अपन एनवायरनमेंट में चेंजेस हुए? अपन खाली ऐसे देखते बैठेंगे तो मां कसम लग जाएगी मालिक। ओके, तो कॉन्सेप्चुअली आपको एनवायरनमेंट में समझा, एनवायरनमेंट में ऐसे डायनामिक्स पॉइंट होगा, ये पॉइंट आप ध्यान रखना मालिक। तो भाई साहब भारत माता की जय। सर ऑरेंज कलर की ब्लैक टी, अरे भाई साहब यही तो कड़क बात है हमारे इसमें, हमारी ब्लैक टी ब्लैक नहीं होती है।
अच्छा, अरे अभी अभी टेक्निकली है ना, almost I am working from morning 7 till evening 12, 12:30। Lectures यार, खाली लेक्चर्स। वर्किंग मतलब मैं कुछ नहीं कर रहा, मैं सिर्फ लेक्चर लिए जा रहा हूं। तो गले की पूरी बैंड बज गई है, ओवर यूजिंग। बट ठीक है, एक मैंने बताया जैसे आपका एक 4-5 4 तारीख का बात है, 4-5 तारीख के बाद मेरा 7 से 2, एक 7 से 2 का एक फाइनल ऑडिट का बैच है और एक तुम्हारी बैच है बस। उसके बाद तो मतलब फिर ज्यादा नहीं है, फिर 7 से 2 अप्रोक्सीमेटली अपना 7-8 घंटा और तुम्हारे साथ 1-1.5 घंटा, मतलब एक 8-9 घंटे की बात है। तो बस ओके, तो 1.5-2 हफ्ते की बात रहेगी मालिक। तो भारत माता की जय मालिक। तो थोड़ा मालिक समझ में आया मालिक? एवरीबडी क्लियर मालिक? तो बढ़िया, तो फटाफट पढ़ते हैं, नोट्स को अपडेट करते हैं। The strategic management, okay, क्या लिमिटेशंस है? पहला, मसाला ध्यान रखना, मैं वापस बोल रहा हूं, यहां पर मसाला चेंज है। मसाला चेंज मतलब मसाले के अंदर थोड़े से पॉइंट चेंज किए हुए, प्लीज मेक श्योर आपको ये ध्यान रहे मालिक। Okay, environment is highly complex and turbulent, it is difficult to understand the complex environment. मैं कीवर्ड हाईलाइट कर रहा हूं, खाली कीवर्ड हाईलाइट कर रहा हूं। Okay, complex environment and exactly pinpoint how it will shape up in the future. The organization estimates about the future shape may awfully go wrong and jeopardize all strategic plan. यानी अपना एस्टिमेट्स पूरा गड़बड़ हो सकता है। The environment affects as the organization has to deal with suppliers, customers, government and other external factors, क्योंकि आपको बाहर से डील करना है। Okay, thus relying on business strategy blindly, relying on business strategy blindly could go absolutely wrong if environment is turbulent. Okay, यानी आप स्ट्रेटजी पे ब्लाइंडली रिलाई कर लिए और एनवायरनमेंट टर्बुलेंट है तो लग गई। यानी एग्जांपल, अगर एनवायरनमेंट ऐसा है जैसे आपने ये मीम देखा, ओके, तो और आपने ब्लाइंडली रिलाई कर लिया, सब जल जाएगा भाई, सब जल जाएगा, सब खाक हो जाएगा भाई। भारत माता की जय। तोड़ मालिक, समझ में आया क्या मालिक? हाँ या ना बताइए मालिक। ओके, हाँ या ना बताइए मालिक, पक्का क्लियर? ओके, फॉर एग्जाम्पल देखिए, two wheeler EV brands, okay, counted strategic benefits, they would have become huge push for government. Okay, क्या मेरे को ईवी के लिए गवर्नमेंट से सब्सिडी वगैरह सब मिल नहीं रही है? मिल रही है, लेकिन प्रॉब्लम यह है customers are reluctant to purchase EV due to safety concern. Safety concern मतलब आग लग रही है, and frequent incidents of battery catching fire. ये सबसे मेन रीजन है। Strategy cannot overcome the turbulent environment. तो जब तक अपने को ये कॉन्फिडेंस नहीं आता ना, तब तक लोग ईवी पे शिफ्ट भी नहीं होंगे पूरी तरह। वैसे ईवी का कॉन्टेक्स्ट है, हाँ ईवी का कॉन्टेक्स्ट है जैसा पॉइंट आता है। सेकंड पॉइंट, ओके, अच्छा सर क्या हमने ये एग्जाम्पल लिखना चाहिए? देखो, जिधर आपको टेक्स्ट बुक में एग्जाम्पल्स मिल रहा है, जिधर टेक्स्ट बुक में एग्जाम्पल्स मिल रहा है, टेक्स्ट बुक में एग्जाम्पल्स मिल रहा है, ओके, मैं वापस आपको एक चीज क्लियर कर दूं, आपका पहला अटेम्प्ट है, ओके, मई 24 नवंबर 24 के लिए दिक्कत यही है कि हमें exactly what are the expectations of ICAI ये समझेगा नहीं जब तक हमें सजेस्टेड आंसर्स किसी स्टूडेंट के पेपर्स देखने को मिले।
आप समझ रहे हो? ओके, यानी टेक्निकली जैसे देखो पिछले अटेम्प्ट तक मैं कॉन्फिडेंट था कि भाई तू इतना लिख, तू इतना लिख, इतना लिख, बात खत्म। ओके, बट अभी प्रॉब्लम ये है कि we are into first attempt, second attempt. Okay, एक दो अटेम्प्ट तक ये प्रॉब्लम्स रहती है हमेशा। Okay, it's a teething problem, teething problem. जैसे नहीं बच्चा होता है, ओके समझ में नहीं आता क्या देना दे, तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि अपने को सारा का सारा जो मॉड्यूल ने दिया वैसे ही लिखना चाहिए, बात खत्म। ऐसा हो सकता है अभी मेरे को ओके आरटीपीज आएंगे, एमटीपीज आएंगे, फिर सजेस्टेड आंसर्स आएंगे आगे, और तब मालूम पड़ेगा क्या ये एग्जांपल देते हैं उसके अंदर। सपोज ये क्वेश्चन आता है, क्या वो ये एग्जांपल लिखते हैं क्या उसके अंदर? अगर ये एग्जाम्पल उसके अंदर लिखते हैं तो फिर अपने को समझ में आ गया कि एग्जाम्पल लिखना है। लेकिन अगर वो एग्जाम्पल नहीं लिखते, ये एग्जाम्पल खाली अपने को समझने के लिए था, तो फिर अपन एग्जाम्पल को इग्नोर कर सकते हैं। But that will happen only from May 25 attempt onwards. उसके पहले तो ये पॉसिबिलिटी मेरे को नहीं दिखती भाई। उसके पहले तो मैं आपको यही बोलूंगा, इवन मेन बैच क्लियर मैं बता रहा हूँ, क्लियर क्या बता रहा हूँ, क्लियर आपको ये बता रहा हूँ कि भाई it is not possible. मतलब आप कुछ भी कर लीजिए, आपको ये फॉलो करना पड़ेगा। भारत माता की जय। जय मालिक, ठीक है। तो एग्जाम्पल लिखना है क्या सर? यस, एग्जाम्पल याद करना है आपको। एटलीस्ट जो May 24 नवंबर 24 दे रहा है, चुपचाप इज्जत से जो जो एग्जाम्पल जिधर दिए होंगे लिखने के। Second point, strategic management is time consuming process. Okay, organization spends lots of time in preparing, communicating strategies and that may impact daily operations and negatively impact routine business. Okay, so ये strategy communicate होती है और routine business में जा रहा है हमारे, routine business को impact होता है। Planning and strategizing are important, but putting them in action is where actual success lies. जैसे मैंने आपको क्या बताया, स्ट्रेटजी बनाना काफी नहीं है, स्ट्रेटजी बनाना तो बहुत आसान है, स्ट्रेटजी इंप्लीमेंट करना बहुत मुश्किल है। स्ट्रेटजी इंप्लीमेंट करने के लिए दिक्कत आएगी। Similar to us students, planning and strategizing what to study, from where to study and what time of the day to study consume so much of time of our actual study time that by the time we have to study, we are almost exhausted. <laughs> जब तक समझ में आता है कि पढ़ना क्या है तब तक मां कसम बोर होने लगता है। समझ रहा है? मतलब साला अपन पढ़ाई चालू करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन जब तक अपनी कहानी होती है तब तक साला पढ़ाई अपने को छोड़ने जैसी नौबत आ जाती है। समझ रहे हो? समझ रहे हो? तो कॉन्सेप्ट ये हो जाता है। ओके, तो टेक्निकली वैसा सिनेरियो है, बट मेरे ख्याल से ये पॉइंट झेपा। अगला point, strategic management. Strategic management is a costly process. Strategic management adds lots of expenses to organization. Expert strategic planners are required. Efforts are made in analysis of external and internal environment. मैंने बोला ना एनालिसिस के लिए चाहिए अपने को expert strategy and properly implement. This can really be costly for organization with limited resources, particularly when small and medium organization create strategies to compete. Strategic management requires experts, and these experts are costly resources. This process as a whole required a good amount of funds to be spent. तो एज ए प्रोसेस को स्पेंड करना पड़ेगा, स्ट्रेटजी की नहीं बात कर रहे, स्ट्रेटजी में तो खर्चा करना ही पड़ेगा, लेकिन स्ट्रेटजी बनाने के लिए जो प्रोसेस है ना उसमें भी खर्चा ज्यादा लगता है। तोड़ मैंने In competitive scenario where all organizations are trying to move strategically, it is difficult to clearly estimate the competitive response of firm strategy. सब लोग स्ट्रेटेजिकली कर रहे हैं, फर्म के रिस्पॉन्स ढूंढने में बहुत मुश्किल है। It is quite difficult to gauge strategic planning of competitor because most of these decisions are taken within closed doors by top management. Closed door by top management, ये लॉजिक समझा होगा। For example, Apple changed the market dynamics of speaker industry by choosing to remove 3.5 mm audio jack from iPhones. iPhone से वो 3.5 मालूम है ना, वो जैक ही निकल गया। Now to be relevant in the market, all major speaker brands had to put concentrated efforts to develop their own true wireless speakers and compete with new entrants. समझ में आ रहा है? यानी सबको अभी क्या हो गया, उन्होंने सारा डिसीजन ले लिया, अब वो डिसीजन के चक्कर में हमारे चेंजेस करने के लिए दिक्कत आती है। And this is exactly what we are discussing about. Okay sir, इतने लिमिटेशन होने के बावजूद भी क्या हमने स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट फॉलो करना चाहिए? आंसर is yes, क्योंकि इसके जो बेनिफिट्स है वो बहुत ज्यादा है कंपेयर टू लिमिटेशन। बात खत्म, तोड़ मारे। ये आपकी लास्ट लाइन दी हुई है, that is what exactly we can focus on. Bharat माता की जय। एवरीबॉडी क्लियर मालिक? तो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के अपन कॉन्सेप्ट क्या पढ़ रहे हैं? स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का कॉन्सेप्ट अपन एकदम टेक्निकली पढ़ेंगे, सुन लीजिए एक बार फटाफट। आंसर मतलब तीनों पॉइंट ध्यान रखिए। एक था ऑब्जेक्टिव, एक था आपके लिए बेनिफिट्स, एक था आपका limitation. Sir, how many objectives are there? Two objectives are there. One is to create a competitive advantage and second point, okay, is to guide the company in future. Second, how many advantages of strategic management are there? 7. सबसे पहला वो डायरेक्शन देता है, सेकंड पॉइंट मुझे प्रोएक्टिव बनाता है, तीसरा मुझे फ्रेमवर्क देता है, चौथा सिनारियो आफ्टर the framework मुझे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये बताता है कि भाई यार अनसर्टेनिटी को कैसे डील किया जाता है, फेस फ्यूचर कैसे किया जाता है। पांचवा, मेरे से मिस्टेक्स होने से रोकेगा, कॉर्पोरेट डिफेंस मैकेनिज्म। छठा, मेरे बिजनेस को लंबा करेगा, लॉन्गेटिविटी। एंड लास्ट कॉन्सेप्ट, मेरी कोर कॉम्पिटेंसी डेवलप करेगा और कॉम्पिटिटिव एडवांटेज देगा। And how many limitations of SM are there? Limitations of SM 4 है। पहला लिमिटेशन आपको जो मिलेगा that is basically okay environment turbulent है। सेकंड सिनारियो होगा वो टाइम कंज्यूमिंग है, तीसरा कॉस्टली है, एंड चौथा सिनारियो ओके यहां पर सामने वाले की कॉम्पिटिटिव स्ट्रेटजी आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल है मालिक। तो मेरे ख्याल से इधर तक की कहानी सबको क्लियर है मालिक। Everybody clear clear? Okay, ये कॉन्सेप्ट आपका खत्म होता है when we are discussing about strategic management. Okay, तो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट की कहानी को पार्किंग लॉट लगाते हैं। तो अभी तक की इन्वेंट्री क्या हुई आपके पास, अभी तक का डेटा क्या हुआ? आपने पढ़ लिया मैनेजमेंट, आपने पढ़ ली स्ट्रेटेजी, आपने पढ़ लिया स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट, ये तीनों कॉन्सेप्ट खत्म हो गया। अब हम बढ़ते हैं अपने मेन मकसद की तरफ, जो कि almost a last portion of your book है, ऑलमोस्ट लास्ट, क्योंकि इसके बाद और एक लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट आएंगे, लेकिन ये लास्ट बहुत बड़ा है, काफी टाइम लगेगा ये वाला पॉइंट में, काफी टाइम मतलब अपने को और दो लेक्चर का कॉन्सेप्ट जैसे मैंने आपको कल भी बताया था। तो सर आज अपन जो बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं एक स्ट्रेटेजिक इंटेंट की। स्ट्रेटेजिक इंटेंट क्या होता है मालिक? एक स्ट्रेटेजिक इंटेंट मतलब एक philosophical base of strategic management. When we discuss about strategic management, strategic management का स्टार्टिंग पॉइंट क्या है? स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का स्टार्टिंग पॉइंट क्या है? कोई बताएगा मुझे स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का स्टार्टिंग पॉइंट? स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का स्टार्टिंग पॉइंट बताइए मेरे को। स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का स्टार्टिंग पॉइंट क्या है?
स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का स्टार्टिंग पॉइंट क्या है? Vision, mission, goals, objectives, perfect man. Okay, अब ये इसको हम बोलते हैं स्ट्रेटेजिक इंटेंट। स्ट्रेटेजिक इंटेंट एक ऐसी चीज है जो एक आपका स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का एक बेस बनता है, जिसके भरोसे आप स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट को आगे लेके जाते हो। स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट को आगे लेके जाना is nothing but strategic intent का कॉन्सेप्ट। तो when I discuss about strategic intent, okay, आपको ध्यान में रखना होगा ये कॉन्सेप्ट है vision, mission, goals, objectives. Before going on strategic intent और इसके कुछ कॉन्सेप्ट डिस्कस करने के पहले मैं इसके साथ के कुछ एक छोटे से पंचायती कॉन्सेप्ट आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं। सर कौन से पंचायती कॉन्सेप्ट? देखिए, जब मैं बोल रहा हूं स्ट्रेटेजिक इंटेंट, तो हम बात करते हैं विजन की, हम बात करते हैं मिशन की, हम बात करते हैं गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स की। अब ये तीनों एलिमेंट आप अच्छे से समझ लीजिए, इसके अलावा और कुछ एलिमेंट्स है मैं समझा देता हूं। तो सारी आत्मा मेरे साथ रहिए, ओके, कॉन्सेप्ट समझने में जाइए, ध्यान दीजिए, एकदम थोड़ा सा, ओके, छोटू सा मतलब कॉन्सेप्ट है, लेकिन ये कॉन्सेप्ट बहुत टेक्निकल है। विजन जब मैं बोलूंगा, ये कंपनी को किधर आगे पहुंचना है वो डिफाइन किया जाता है। Where company want to go, what company want to achieve is called vision. जब मैं विजन की बात करूंगा, please understand, vision should be very clear, because बिना विजन के कोई भी ऑर्गेनाइजेशन आगे नहीं बढ़नी चाहिए। हमारी कंपिटेंसीज क्या होनी चाहिए, हमारा मार्केट्स कौन से होने चाहिए, हमारी इंडस्ट्रीज कौन सी होनी चाहिए, हमारी टेक्नोलॉजी क्या होना चाहिए, हमारे कस्टमर, हम क्या चाहते हैं, हम क्यों ये कर रहे हैं, आज इस धंधे में क्यों है, कुछ तो हासिल करना होगा ना। आप ये क्यों पढ़ रहे हो, आप क्यों पढ़ रहे हो? क्योंकि आपका कोई तो विजन होगा ना। मैं क्यों पढ़ा रहा हूं, कोई तो विजन होगा ना मालिक। तो वो vision is something which you need to understand. Again, अगर मैं विजन को एकदम सिंपल लिखने को बोलूं तो लॉन्ग रेंज ब्लूप्रिंट जो स्ट्रेटेजी के लिए लिखा था ना, उसी तरह से शब्दों को प्रयोग कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म ब्लूप्रिंट है, लॉन्ग टर्म अपने को अचीव क्या करना है वो विजन होता है। लॉन्ग टर्म कौन से मार्केट में जाना है, कौन से टेक्नोलॉजी लेनी है, कौन सा क्या करना है, कौन सा स्ट्रक्चर करना है, that is called vision. Okay sir, mission का मतलब क्या होता है? मिशन का मतलब होता है मैं अभी क्या कर रहा हूं, अभी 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 जो क्या कर रहा हूं, that is called mission. Example, हम मैन्युफैक्चरिंग ऑफ प्रोडक्ट्स कर रहे हैं, ओके, हम प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं, हम प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं, that is called mission. Right now we are working in that environment, that is called exactly a mission. Are you getting the point of mission मालिक? मिशन समझा क्या? विजन और मिशन का लॉजिक समझा मालिक? तो विजन और मिशन की कहानी को अपन लॉजिकली ये देख सकते हैं मालिक, विजन और मिशन की कहानी को लॉजिक देख सकते हैं। ओके, विजन और मिशन की कहानी को अपन देख सकते हैं। भारत माता की जय। झेपाना मालिक, कोई दिक्कत इधर तक?
Perfect, everybody clear, perfect. तो अब मेरे को आप बताइए, एक सेकंड में मेरा गायब हो गया इसमें से, क्या हो गया भाई अचानक? तुमको बरोबर आ रहा है ना आवाज रे? मतलब एक हाँ वापस कनेक्ट हुआ, ओके, पता नहीं गायब ही हो गया था मेरे को कमेंट्स के लिए। तो मैं ये बोल रहा था सर, मिशन, आज जो आप काम कर रहे हो वो मिशन है मालिक। क्या है मालिक? मिशन। तो विजन और मिशन में डिफरेंस क्या होता है? मुझे कहां पहुंचना है is vision, मैं क्या कर रहा हूं ओके is mission, मैं ये क्यों कर रहा हूं is vision, मैं अभी क्या कर रहा हूं is mission, मैं ये क्यों कर रहा हूं is vision. Vision vision क्यों कर रहे हो आप? क्यों पढ़ाई कर रहे हो आप? क्यों इंटर की एग्जाम देना चाहते हो? ओके, क्यों इंटर की एग्जाम देना चाहते हो? क्योंकि आपका एक विजन है, विजन को हासिल करने के लिए आप इंटर की एग्जाम देना चाहते हो। That is technically okay concept of vision, vision mission concept, ये ध्यान में रहेगा, विजन मिशन। इसके बाद आता है अपना गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स। ओके, आपको मसाला समझ, मैं अभी जो समझा रहा हूं वो मसाला समझिए मालिक, मसाला समझिए, मसाला मसाला कंटेंट समझा रहा हूं, फिर मैं आपको टेक्स्ट बुक से बताता हूं ये चीज क्या है। मतलब आप देखिए टेक्स्ट बुक से मैच करिए, फिर याद रखिए मालिक, एकदम अच्छे से समझिए। वैसे technically speaking goals and objectives अलग अलग होते हैं। सर गोल्स क्या होता है और ऑब्जेक्टिव्स क्या होता है? To be very precise, goals ऐसे लॉन्ग टर्म वाली चीजें होती है और ऑब्जेक्टिव शॉर्ट टर्म वाली चीजें होती है। ओके, जैसे मैंने टेक्निकली बताया, मैं आपको बता रहा हूं कि आपको सीए फाइनल पास होना है। ओके, ये आपका गोल है, ऑब्जेक्टिव नहीं है। आपका इंटर May 24 में क्लियर होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव है। दोनों में एक बेसिक डिफरेंस क्या है मैं आपको बता रहा हूं। ऑब्जेक्टिव हमेशा ना कॉन्सेंट्रिक होते हैं, कॉन्क्रीट होते हैं, कॉन्क्रीट कॉन्क्रीट, कॉन्सेंट्रिक से ज्यादा मतलब कॉन्क्रीट होते हैं एकदम। I am very clear. Okay, वो टाइम फ्रेम में होते हैं ऑब्जेक्टिव कभी भी। ओके, कॉन्क्रीट होते हैं, टाइम फ्रेम में होते हैं, कॉन्क्रीट होते हैं, टाइम फ्रेम में होते हैं मालिक, कॉन्क्रीट होते हैं, टाइम फ्रेम में होते हैं। क्या ऑब्जेक्टिव्स कॉन्क्रीट होते हैं, टाइम फ्रेम में होते हैं। लेकिन गोल्स ऐसा कहीं पर भी नहीं है। गोल्स ओके, यहां पर गोल्स में या तो कॉन्क्रीट या टाइम फ्रेम, दोनों में से कुछ तो मिसिंग होगा। ये कॉन्सेप्ट है गोल्स का, ये डिफरेंस है गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स में। यानी एग्जांपल मैं आपको समझाऊं, देखिए मुझे अगले साल में 1 करोड़ प्रॉफिट कमाना है, अगले साल में 1 करोड़ प्रॉफिट कमाना है, ये हो गया ऑब्जेक्टिव। क्योंकि मैं आपको दो चीज दे रहा हूं, मैं कॉन्क्रीट बता रहा हूं कि 1 करोड़ और टाइम फ्रेम बता रहा हूं अगले साल। ओके, अगर ये दोनों चीजें हैं तो ये ऑब्जेक्टिव है। अगर दोनों में से कोई भी चीज है मिसिंग है तो इसको अपन बोलते हैं गोल्स। ओके, यानी मैं बोलूंगा मुझे 1 करोड़ कमाना है, ये हो गया गोल, ये ऑब्जेक्टिव नहीं हुआ क्योंकि आपने टाइमलाइन नहीं बताया। आप बोलोगे मुझे अगले एक साल में प्रॉफिट कमाना है, ये भी हो गया गोल क्योंकि आपने टाइमलाइन दिया है लेकिन कॉन्क्रीट नहीं दिया कितना प्रॉफिट।
तो अब मेरे को आप बताइए, अगर मैं बोल रहा हूं मेरे को इंटर में इंटर क्लियर होना है, खाली मैं इतना ही बोलता हूं इंटर क्लियर होना है। अब ये मेरा गोल है, ऑब्जेक्टिव है? गोल रहेगा, क्योंकि मैं इंटर कब क्लियर होना नहीं बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं मई 24 में क्लियर होना है, लेकिन क्या क्लियर होना है बोल रहा हूं क्या? नहीं, तो ये भी गोल हुआ। लेकिन अगर मैं बोल रहा हूं इंटर में मई 24 में इंटर क्लियर होना है, ये हुआ मेरा ऑब्जेक्टिव, ये हुआ मेरा ऑब्जेक्टिव। तो आप जब कुछ चीजें बताते हो, कॉन्क्रीट बताते हो, टाइमलाइन में बताते हो, इसको हम ऑब्जेक्टिव बोलेंगे। कॉन्क्रीट और टाइमलाइन में बताएंगे उसको हम क्या बोलेंगे बेटा? ऑब्जेक्टिव। मेरे ख्याल से एवरीबडी क्लियर। जब आप कोई चीज कॉन्क्रीट में बताते हो और टाइमलाइन में बताते हो, इसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्टिव्स। ओके, जब कोई चीज कॉन्क्रीट या टाइमलाइन कुछ मिसिंग होगी, ये दोनों में से कुछ भी मिस होगा, तो इसको हम बोलेंगे गोल। ये जो मैंने आपको समझा ये आपको याद रखना है। और इसके बाद एक पॉइंट समझना है। ओके, कुछ कुछ स्ट्रेटजीज लोग गोल और ऑब्जेक्टिव में डिफरेंस नहीं करते, तो हम भी गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स में डिफरेंस नहीं करेंगे। Are you getting the point? Okay, अपने को ऐसा ही लिखना है। ओके, टेक्निकली एक अगर बात करें, एक आंसर आया वैष्णवी, गोल्स और open ended objective close attributes के साथ होते हैं, परफेक्ट। लेकिन आपको एंड में ऐसा लिखना है कि हम अपने सिलेबस में गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को डिफरेंशिएट नहीं करेंगे, हम गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को एक ही रखेंगे। यानी अगर मैंने बोला गोल्स तो वो ऑब्जेक्टिव माना जाएगा, मैंने बोला ऑब्जेक्टिव तो गोल्स माना जाएगा। मेरे ख्याल से एवरीबॉडी क्लियर? तो मेरे को बताओ, ओके, अगर आप जो आज पढ़ाई कर रहे हो, आज सुबह से 7 बजे से लेक्चर पे बैठे हो, ये क्या है आपका? 7 बजे से लेक्चर में बैठे हो, ये क्या है आपका? 7 बजे से लेक्चर में बैठे हो, ये क्या है आपका? मैं इसको फिर बिजनेस के एग्जांपल के एंगल से लिंक करूंगा। आप 7 बजे के लेक्चर में बैठे हो, ये क्या है आपका? मिशन है, परफेक्ट। ये मिशन है, मिशन, मिशन, ये मिशन है मालिक, मिशन है। समझ में आया मालिक? ये मिशन है। ओके, आप मई 24 में इंटर देने वाले हो, मई 24 में इंटर क्लियर होना है अपने को, ये क्या है आपका? मई 24 में इंटर क्लियर होना है, ये आपका क्या है? ये आपका है क्या है मालिक? ये आपका है गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स। ये आपका गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स है। I do think everybody clear. ये आपका गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स रहेगा। भारत माता की जय। समझ में आया मालिक? ये आपका गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स होगा। ऑब्जेक्टिव्स नहीं बोलोगे, गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स बोलोगे, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया, अपने लिए गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स सेम है। आप गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स रखोगे, ओके, आप खाली ऑब्जेक्टिव्स नहीं बोलोगे, वापस मैं बोल रहा हूं, आप बोलोगे गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स, क्योंकि अपने लिए गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव सेम है। Is that point clear? ठीक है। तीसरा, आप सीए बन के प्रैक्टिस करने वाले हो, सीए बन के जॉब करने वाले हो, ये आपका क्या है? विजन। ये क्या है? विजन। ये है विजन। Everybody clear? अच्छा, अब मेरे को बताओ, आपको सीए फाइनल एग्जाम देनी है, ये क्या है?
लविश बोल रहा है गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव में डिफरेंस क्या है? मालिक गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव डिफरेंस मैंने वही तो बताया। गोल्स ओपन एंडेड होते हैं, ऑब्जेक्टिव क्लोज एंडेड होते हैं, लेकिन अपन बोलेंगे गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव दोनों सेम है। आपको सीए फाइनल पास होना है, मेरे को बताइए क्या है आपका ये सीए फाइनल पास होना है, क्या ये विजन है? नहीं, विजन क्या है? सीए बन के प्रैक्टिस करना है, सीए बन के जॉब करना है, सीए फाइनल पास करना है। This is also called as goals and objectives. Perfect मालिक, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। ओके, ये गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव, बस इतना फर्क है कि इंटर पास होना और फाइनल पास होना, ये दोनों में डिफरेंस क्या होगा? इंटर शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव होंगे और फाइनल लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव होंगे। मेरे ख्याल से समझ में आ रहा है मालिक? ओके, तो कोई यानी ऑब्जेक्टिव, गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव कैसे होते हैं? कोई short term goals and objective short term भी हो सकता है, लॉन्ग टर्म भी हो सकता है। Goals and objective short term भी हो सकता है, लॉन्ग टर्म भी हो सकता है, लेकिन आपके goals and objective short term and long term के साथ कौन किसके साथ अलाइन होना चाहिए? जो शॉर्ट टर्म है वो लॉन्ग टर्म के साथ अलाइन होना चाहिए। यानी एग्जांपल मैं बोलूं अगले एक साल में 100 करोड़ कमाने हैं, तो मैं कहूँ अगले एक महीने में 10 करोड़ कमाने पड़ेंगे। ओके, लेकिन टेक्निकली 10 करोड़ मैं जब बनाऊंगा तो अलाइन ऐसे नहीं करूंगा 10-10 करोड़ हर महीने के, बट ऐसा हो सकता है मैं अगले महीने 5 करोड़ कमाऊं, फिर 7 करोड़ कमाऊं, फिर 9 करोड़ कमाऊं, फिर 11 बनाऊं, फिर 12 बनाऊं, फिर 15 बनाऊं, कुछ इस तरह से। ओके, ये सब चीज गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स मानी जाएगी। ओके, मैं अच्छा अब मैं बिजनेस के एंगल से पूछता हूं, समझने कोशिश करो। मैं एक डेयरी बिजनेस है, ओके, दूध वाले का बिजनेस है, दूध वाले का बिजनेस है, मैं चाहता हूं इंडिया में टॉप नंबर 1 दूध वाला बिजनेस बनना चाहिए। अपना इंडिया में नंबर 1 दूध का बिजनेस होना चाहिए, नंबर 1 दूध का बिजनेस होना चाहिए। बताइए मालिक क्या है ये मेरा नंबर 1 दूध का बिजनेस होना चाहिए, नंबर 1 दूध का बिजनेस होना चाहिए मालिक, नंबर 1 दूध का बिजनेस होना चाहिए। मेरे को बताइए क्या है तीन मालिक, नंबर 1 दूध का बिजनेस होना चाहिए। तोड़ मालिक, ओके, ये विजन है, परफेक्ट विजन, मुझे टॉप पे माना है। मैं बोल रहा हूं मुझे 5 साल 7 साल के बाद 100 करोड़ कमाने हैं, 100 करोड़ 5-7 साल के बाद, 5-7 साल के बाद 100 करोड़ कमाने हैं, 5-7 साल के बाद 100 करोड़ कमाने हैं, 5-7 साल के बाद 100 करोड़ कमाने हैं। बढ़िया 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 बढ़िया, बताइए मालिक बताइए, 5-7 साल के बाद 100 करोड़ कमाने हैं, गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स। अब 5-7 साल के बाद 100 करोड़ कमाने हैं, इसका मतलब कहीं पर भी आप ये नहीं बोलोगे ओके ये क्या है, ये विजन हुआ सर 5-7 साल ना विजन ना सर। अरे यार भाई साहब, गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव माना जाएगा, खाली लॉन्ग टर्म होगा। अब 5-7 साल बाद 100 करोड़ कमाने हैं तो अब भी मेरे को इस साल में 20 करोड़ कमाने हैं, ये भी गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव है। इसके लिए अब मैं अगला सवाल पूछ रहा हूं, इसके लिए मुझे रोज के रोज 10 कस्टमर को मिलना पड़ेगा। ये क्या है? इसके लिए मुझे रोज के रोज 10 कस्टमर को मिलना पड़ेगा। इसके लिए मुझे रोज के रोज 10 कस्टमर को मिलना पड़ेगा। बताइए क्या है?
रोज 10 के 10 कस्टमर को मिलना पड़ेगा। परफेक्ट प्रेरणा, प्रेरणा मिशन, ये मिशन है। समझ में आया? आप आज क्या कर रहे हो, आप कौन से कस्टमर को मिल रहे हो, कौन से प्रोडक्ट में डील कर रहे हो, कौन सी टेक्नोलॉजी में डील कर रहे हो, आज क्या कर रहे हो, that is called mission. Okay, मेरे को आप एक आंसर को क्लोज कर सकते हो, मेरे को बताओ इसका मतलब, ओके, मुझे हासिल क्या करना है? विजन। लेकिन विजन हासिल करने के लिए मुझे क्या सेट करना है? Goals and objectives. Goals and objective हासिल करने के लिए क्या चाहिए मेरे पास? मिशन। मेरे ख्याल से ये चीज समझी मालिक। अब मेरे को बताओ, ओके, ये गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव को हासिल करना है, ये विजन को हासिल करना है, क्या चोरी चकारी करे, क्या फ्रॉड करे? क्योंकि अगर मैं ये बोल रहा हूं गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव है मेरा क्या अगले 10 साल में मुझे, 5 साल में मुझे 100 करोड़ कमाना है या अगले साल में 10 करोड़ कमाना है, क्या मैंने चोरी चकारी करनी चाहिए? मैंने कस्टमर को घटिया प्रोडक्ट बेच के मां कसम पैसे कमा लेना चाहिए? ओके, कैसे भी प्रोडक्ट बेच दे चलेगा? ओके, कैसे भी करे? Answer is no. यानी okay, technically please understand, strategic intent क्या बोलता है? स्ट्रैटेजिक इंटेंट बोलता है भाई साहब आप जो धंधा कर रहे हो, आप जो विजन बना रहे हो, आप जो मिशन बना रहे हो, आप जो गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव बना रहे हो, याद रखना बिना वैल्यूज के ये तीनों काम के नहीं है। यानी आपके ऑर्गेनाइजेशन में क्या होना जरूरी है? आपके ऑर्गेनाइजेशन में होना जरूरी है वैल्यूज। सर ये वैल्यूज का मतलब क्या होता है? ये वैल्यूज का मतलब होता है कल्चर, एक ऑर्गेनाइजेशन का कल्चर जिसमें ये वैल्यूज प्रमोट की जाती है। भाई कस्टमर प्रेफरेंस दिया जाना चाहिए। हमारे मिशन में ये लिखा होता है मालिक, हम मिशन में क्लियरली बताते हैं कि हमारी वैल्यूज क्या है, वो मिशन एकदम सही तरह से होना चाहिए। And that is technically what we are discussing here. तो टेक्निकली डिस्कशन जो आता है, पॉइंट समझने में छोड़ो, टेक्निकल जो डिस्कशन आता है मेरे ख्याल से समझ में आया मालिक? ओके, ये वैल्यूज होने चाहिए। तो कोई भी विजन, कोई भी मिशन, कोई भी गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव किसके बिना पूरा नहीं है? वैल्यूज के बिना। मैं आपको बता रहा हूं एक एग्जांपल, एचपी, ओके, एचपी के इसमें बहुत सारे वैल्यूज, जैसे एग्जांपल हम टीम वर्क में काम करेंगे, ओके, हम सारे जन को एक जैसा देखेंगे, एक जैसा एम्फसाइज करेंगे, these are called values. Okay, हमें कोई भी डिसीजन लेना है, ओके, हम डिसीजन साथ में मिलकर लेंगे, these are called values. इसके लिए एक कॉन्सेप्ट एक ऐसा बता सकता हूं, देखिए, ओके, अगर ऐसा है, एक टॉप मैनेजमेंट है, ये टॉप मैनेजमेंट पकड़िए और ये लोअर है, ये लोअर है, ये लोअर मैनेजमेंट है। अब मेरे को बताइए, ओके, टॉप मैनेजमेंट अगर विजन सेट करता है, सुनिए मालिक, विजन सेट करता है और लोअर को बताता है, लोअर को जबरदस्ती फॉलो करना पड़ेगा। लेकिन अगर टॉप मैनेजमेंट, ओके, लोअर से डिस्कशन करके विजन बनाएगा, क्या ये बेहतर विजन होगा? अगर वो लोअर से पूछ के विजन बनाएगा, क्या ये बेहतर विजन होगा? इसीलिए जो ये कॉन्सेप्ट है इसको बोलते हैं, ओके, देखिए, अगर टॉप मैनेजमेंट ने विजन बनाया और इनको दे दिया, इसको बोलते हैं विजन शेयर्ड।
ओके, लेकिन अगर इनसे पूछा और इनसे पूछ के हमने बनाया, पूछ के, मैं नहीं बोल रहा हूं उनको बनाने बोल रहा हूं, उनसे डेटा लेके, उनसे इंफॉर्मेशन लेके क्या पॉसिबल है नहीं है, what ever it may be, और इनसे पूछ के मैं काम करता हूं, इसको बोलते हैं शेयर्ड विजन। कौन सा विजन बेटा? Shared vision. तो आप मेरे को बताइए, ओके, सोच समझ के बताइए मालिक, ओके, कौन सा बेटर, वैल्यू के हिसाब से कौन सा बेटर है? मैं कब बोलूंगा मेरे ऑर्गेनाइजेशन में वैल्यूज है, वैल्यूज दी जाती है, टीम वर्क देखा जाता है, कल्चर बहुत भारी है, हम डिवीजन नहीं करते, कोई कास्ट बेस्ड डिवीजन नहीं है, कोई डेमोग्राफिक बेस्ड डिवीजन नहीं है, कोई स्टेट बेस्ड डिवीजन नहीं, हम ये वैल्यूज की बात हो रही है। तो कॉन्सेप्ट है, मेरे को बताओ दोनों में से बेटर कौन सा है, शेयर्ड विजन या vision shared? Okay, then 101% मेरे ख्याल से सबको टेक्निकली आंसर समझ में आ रहा होगा। ये 101% कौन सा कॉन्सेप्ट होगा मालिक? ये होगा शेयर्ड विजन। ओके, 101% ये कौन सा कॉन्सेप्ट होगा मालिक? ये होगा shared vision. Shared vision will be तोड़ कॉन्सेप्ट। अगर मेरा शेयर्ड विजन है तो इसका मतलब मैं 100% वैल्यूज को एम्फसाइज कर रहा हूं। तो भाई साहब टीम वर्क लेना, इंटीग्रिटी मेंटेन करना, ऑब्जेक्टिविटी मेंटेन करना, हम अपने सिद्धांतों पे चलेंगे, हम अपने प्रिंसिपल छोड़ेंगे नहीं, हम प्रोफेशनल बिहेवियर मेंटेन करेंगे। प्रोफेशनल बिहेवियर का डजंट मीन that मैं टी शर्ट नहीं पहनूंगा, आप समझ रहे हो, एज ए ऑडिटर भी, ओके, मैं टी शर्ट नहीं पहनूंगा इसका मतलब प्रोफेशनल बिहेवियर नहीं, ऐसा नहीं है। प्रोफेशनल बिहेवियर मतलब मैं कोई भी ऐसे मैल प्रैक्टिस में इंडल्ज नहीं हूंगा, मैं घूसखोरी से बच, मतलब मैं I will not give any bribes वगैरह to perform not to do the things, that is called professional behaviour. ये सब वैल्यू का हिसाब है, ये सब वैल्यू का हिसाब है। Value matters a lot. Okay, strategic intent का कहना है कि बिना वैल्यूज के vision, mission, goals and objectives कुछ नहीं रखते मालिक, कोई मायने नहीं रखते। यानी अगर वैल्यूज नहीं रहे तो आप विजन कितना भी हासिल कर लो, आप मिशन कुछ भी कर लो, गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव कैसे भी सेट कर लो, ओके, क्या ये एक्चुअली आपका स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का हासिल किया हुआ ऑब्जेक्टिव होगा क्या? नहीं, this is not a correct way. तो आप अपने साथ वैल्यूज रखिए, इसीलिए strategic intent, okay, make sure ये आंसर आपका अलग है, पुराने सिलेबस का आंसर अलग था। स्ट्रेटेजिक इंटेंट के अगर मैंने आपसे पूछे एलिमेंट्स बताइए, स्ट्रेटेजिक इंटेंट के एलिमेंट्स बताइए, तो आपके चार एलिमेंट्स होंगे। चार एलिमेंट्स क्या होंगे? एक होगा विजन, एक होगा मिशन, एक होगा गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स, एक होगा वैल्यूज। ओके, सो चार एलिमेंट्स ऑफ स्ट्रेटेजिक इंटेंट कौन से कौन से है? Vision, mission, goals and objectives and values. Vision, mission, goals and objectives and values. ये पॉइंट आपके लिए ध्यान रखना जरूरी है। तो स्ट्रेटेजिक इंटेंट, सर वैसे स्ट्रेटेजिक इंटेंट मतलब क्या है? स्ट्रेटेजिक इंटेंट मतलब एक base, philosophical base of SM, SM का जो बेस है। अब मेरे को पता है एसएम में कितने स्टेजेस थे? पांच। पांच स्टेजेस में से बेस कौन सा स्टेज है? पहला स्टेज है, पहले स्टेज के अंदर क्या आता है? बस आंसर खत्म करो। फिलोसॉफिकल बेस ऑफ एसएम, अरे जिसके ऊपर स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट की बुनियाद रची हुई है यार, जिसके बिना काम नहीं होता, वो होता है स्ट्रेटेजिक इंटेंट। स्ट्रेटेजिक इंटेंट मेरा इंटेंशन, ओके, मेरा स्ट्रेटेजिक इंटेंट क्या है, ओके, मेरा विजन क्या है, मैं आज काम क्यों कर रहा हूं, that is my strategic intent. Actually देखा जाए तो इंटेंट है ना मालिक, ये स्ट्रेटेजिक इंटेंट बोला जाता है मालिक। भारत माता की जय। एवरीबॉडी क्लियर मालिक?
ओके, अगर आप ये पुराने सिलेबस के कंपैरिजन में करोगे, आप थोड़ा सा पुराना सिलेबस अगर मैं देखता हूं, सर क्या ये जिक्र करना जरूरी है पुराने सिलेबस में क्या था? यस, पुराने सिलेबस में ओके आप देखोगे तो इसका आंसर कुछ अलग था। तो इस आंसर में और दो चीजें छुपी हुई थी सर, कौन सी? एक छुपी हुई थी business definition and business model. Okay, ये दोनों का जिक्र भी कर रहा हूं मैं। ओके, ये करना चाहता हूं क्योंकि ये आंसर का अभी ये दोनों पॉइंट मसाले में है, ये आपके गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स के मसाले में मिलने वाले हैं। ये vision, mission, goals and objective, इनका जो मसाला ना, मसाला मसाला मतलब कंटेंट, उसके अंदर आपको मिलेंगे सर क्या दो शब्द, एक होता है बिजनेस मॉडल, एक होता है business definition. Sir what is the meaning of business model and business definition? Business model and business definition के कॉन्सेप्ट में क्या होता है? अब ये हेड पॉइंट नहीं है अलग से, हाँ मालिक, ये मसाले का हिस्सा है। तो business model and business definition, basically एक बिजनेस मॉडल मतलब अपन बिजनेस कैसे करते हैं, बिजनेस मॉडल ओके, अपन बिजनेस कैसे करते हैं, बिजनेस के डिसीजन कैसे लेते हैं। एग्जाम्पल, अभी मैंने ये बैच अनाउंस किया तो कुछ तो स्ट्रेटजी बनाई होगी ना मैंने, ओके ये कॉन्सेप्ट है, ओके तो टेक्निकली ये मेरा बिजनेस मॉडल है। How we take the decisions in business, do we create our own schedule और we copy schedule from some other person. Example, Apple का बिजनेस मॉडल क्या बनेगा, बिजनेस मॉडल क्या बनेगा? एप्पल का बिजनेस मॉडल is R&D, खुद इनोवेट करिए बिजनेस मॉडल, ओके। लेकिन भाई साहब वीवो लो, ओप्पो लो या रियलमी लो, इन लोग के बिजनेस मॉडल में क्या होता है भाई यार, अपन इनोवेट नहीं करेंगे, अपन सामने वाले को इनोवेट करने देंगे, उसका आया हम एकदम सक्सेसफुल इमिटेट करेंगे। इमिटेट समझ में आ रहा है, कॉपी करेंगे। उनका बिजनेस मॉडल ही वही है। Business model and business definition, आप करंटली कौन से कौन से बिजनेस में डील कर रहे हो, that is called business definition. Okay, ये याद रखिए, बिजनेस डेफिनेशन मतलब मैं करंटली कौन से बिजनेस में हूं, ये होता है बिजनेस डेफिनेशन। अब बहुत बार कोई स्टूडेंट कंफ्यूज होता है कि मिशन करंटली क्या कर रहे हैं, बिजनेस डेफिनेशन करंटली क्या कर रहे हैं, ये दोनों सेम है क्या? Answer is no. Example मेरे को बताओ, अभी जो आप मिशन पे निकले हो, जो इंटर का May 24 का पेपर दे रहे हो, ओके, जो मिशन है आपका, मिशन है इंटर May 24 के लिए, गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स के लिए आप अभी पढ़ाई कर रहे हो ना, आपकी प्लानिंग है ना, आपका मिशन है ना ये, ओके, तो इसका मतलब क्या आप बीकॉम नहीं कर रहे हो? क्या बीकॉम नहीं कर रहे हो? बीकॉम कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो मालिक? बीकॉम कर रहे हो ना मालिक? टेक्निकली आंसर आपका क्लोज हो रहा है ना, बीकॉम भी, यानी आप देखिए आप बीकॉम भी कर रहे हो और सीए भी कर रहे हो, ये हो गया आपका बिजनेस डेफिनेशन। आप दोनों कर रहे हो, मतलब आपका बिजनेस कौन सा कौन सा है, आपका बिजनेस कौन सा कौन सा है, ये हो गया बिजनेस डेफिनेशन। क्या हो गया बेटा? Business definition. I do think समझा मालिक एजेंडा, बिजनेस डेफिनेशन, ये हो गया बिजनेस डेफिनेशन। अब सवाल होता है फिर मिशन क्या है सर? मिशन मेरे को बताओ, अभी बीकॉम की पढ़ाई कर रहे हैं या सीए की पढ़ाई कर रहे हैं? तो सीए की पढ़ाई कर रहा है, तो सीए की पढ़ाई करना is mission. यानी एग्जांपल, एक ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है बहुत सारे प्रोडक्ट में डील कर रही है, और एक ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है बहुत सारे पोर्टफोलियो में डील कर रही है, और वो अभी खासकर एक पोर्टफोलियो, एक प्रोडक्ट के ऊपर एम्फसाइज कर रही है। अब टाटा की बहुत सारी गाड़ियां हैं, अगर आप देखोगे टाटा की गाड़ियां कितनी सारी है, टाटा हैरियर है, टाटा नेक्सॉन है, टाटा पंच है, ओके, जैगुआर भी है, okay, Nano kind of car और कुछ और टाटा की कार हो सकती है, टाटा इंडिका वगैरह। अब टेक्निकली ओके, आप मेरे को बताओ उनका बिजनेस डेफिनेशन क्या है? उसका बिजनेस डेफिनेशन है, टाटा बहुत सारी कार्स में डील करता है, लेकिन उनका मिशन क्या है। एग्जाम्पल ईवी के रिलेटेड उनका मिशन है टाटा नेक्सॉन में डालना, टाटा नेक्सॉन को प्रमोट कर रहे हैं, उनका मिशन टाटा नेक्सॉन पे लगा हुआ है ईवी। और अगर ईवी टाटा नेक्सॉन क्लियर हो जाता है फिर वो ईवी किसमें डालने की कोशिश करेंगे, टाटा हैरियर में। फिर टाटा हैरियर आएगी जो ईवी के बेस पे आएगी, और that will be a different element all together. Bharat माता की जय। थोड़ा मालिक समझ में आया? तो भाई साहब स्ट्रेटेजिक इंटेंट में मेरे को बताओ कितना पॉइंट है। स्ट्रेटेजिक इंटेंट मैंने बोला तो स्ट्रेटेजिक इंटेंट के कितने कितने एलिमेंट्स है, तो स्ट्रेटेजिक इंटेंट के 4 एलिमेंट्स कौन से कौन से मालिक? विजन है, मिशन है, गोल्स ऑब्जेक्टिव्स है, एंड ओके वैल्यूज है। वैल्यूज एवरीबॉडी क्लियर? और बिजनेस मॉडल, बिजनेस डेफिनेशन आपको एक मसाले में रखना होगा। भारत माता की जय। तोड़ मालिक एवरीबॉडी क्लियर? डन मालिक? ओके, तो आज अपन यहां पर हॉल्ट करते हैं। आपका एक होमवर्क रहेगा, आपको ये स्ट्रेटेजिक इंटेंट का मसाला ओके खत्म करना है, जिसके ऊपर कल मैं किसमें डिस्कस करूंगा, मैं इस पॉइंट्स पे डिस्कस करूंगा, 1 2 3 4, ओके इन पॉइंट पे डिस्कस करूंगा। लेकिन आपका ये होमवर्क रहेगा, ये स्टडी इंटेंट का जो पैराग्राफ है इसको पढ़ के क्लोज करिए, जो एमसीक्यू का है, जो मैंने अभी आपको समझाया वही वापस लिखा हुआ है। एक पॉइंट क्लियर मालिक? तोड़ मालिक। ओके, कल का शायद लेक्चर अपना, मैं आप मेरे ख्याल से सब लोग जो भी है ज्वाइन कर रहे हैं, जो लाइव स्ट्रीमिंग बैठ रहे हैं, तो आप मेरे ग्रुप में ऑलरेडी आ गए होंगे, व्हाट्सएप ग्रुप में ऑलरेडी होंगे, तो मेक it sure आप व्हाट्सएप ग्रुप में, क्योंकि कल का शायद मैं कल के इसमें मैं शायद लेक्चर अपन स्किप कर पाएंगे, स्किप कर सकेंगे, क्योंकि स्किप करना पड़ सकता है, क्योंकि मेरा कल लेक्चर सुबह है जो मेरी मेन बैच है, क्योंकि आज शाम को पार्टी है। ओके, आज और कल दोनों दिन पार्टी है एक्चुअली। ओके, इधर रेगुलर बैच की, क्योंकि लास्ट डे बचे हुए, 8-10 दिन बचे हुए, तो आज शाम को पार्टी है, तो कल लेक्चर सुबह है और कल शाम को भी पार्टी है, तो परसों का लेक्चर शेड्यूल कैसे होगा, तो 1 या 2 दिन का अपना प्लस माइनस होगा, मैं व्हाट्सएप ग्रुप में डालूंगा मालिक। तो आप व्हाट्सएप ग्रुप में कनेक्टेड रहिए और अपन ऐप पे शिफ्ट हो जाएंगे। ओके, ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। मैं एक 15 मतलब एक अपन स्टार्ट में एक बार वो बोलते हैं ना कंफर्ट जोन में रहेंगे, एक 15 मतलब एक 5-7 मिनट देखेंगे एडेप्टेबिलिटी, आप टेंशन मत लेना। और मैं ट्राई करूंगा कि प्रेम को बोल दूं कि एक बार आपकी ऐप की टेस्टिंग कर ले, यानी आप इंस्टॉल कर लोगे कल शाम को, ओके कल शाम को या परसों शाम को जब भी प्रेम फ्री रहेगा दोपहर को, ओके आपको एक टाइम व्हाट्सएप ग्रुप में टाइमलाइन डाल देगा, टाइमलाइन डाल देगा, उसके बाद उस व्हाट्सएप ग्रुप में, Telegram पे आप हो तो व्हाट्सएप ग्रुप में आ जाइए, क्योंकि व्हाट्सएप ग्रुप में मेरे लिए कंफर्ट है। Telegram में क्या होता है, मैं दिन में 1 या 2 बार देखता हूं मालिक, समझ रहे हो? फिर Telegram में 1 या 2 बार, Telegram में बार बार ज्यादा नहीं है। व्हाट्सएप क्या है, व्हाट्सएप तो रोज के रोज चलता रहता है। ओके, व्हाट्सएप नहीं मिला होगा तो आप प्रेम, पारस या हुली किससे भी कम्युनिकेट कर सकते हैं, वो आपको लिंक भेज देंगे, वो आप उस लिंक से ज्वाइन हो जाएगी मालिक। ओके, या वो जो एटी अकेडमी का नंबर है उस पर बात कर लीजिए कि एग्जाम क्लियर रही है कि एग्जाम ओरिएंटेड बैच का एसएम का लिंक, आप उसमें रेगुलर बैच का एसएम का लिंक मत बोलना। ओके, 9820568915। ओके, ये अपना एटी अकेडमी का नंबर है। ओके, एटी अकेडमी का नंबर अगर आप इवन आप गूगल पे भी सर्च मारोगे एटी अकेडमी का तो आपको मिल जाएगा मालिक।
आप इस नंबर पे कॉल कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। एटी अकेडमी का नंबर है। ओके, एटी अकेडमी का सर्च मारोगे तो यहां पर अगर देखोगे तो एक तो कॉन्टेक्ट अस का पॉइंट है, कॉन्टेक्ट अस में जाओगे तो आपको ये नंबर मिल जाएंगे। ओके, ये नंबर्स आपको एटी अकेडमी की वेबसाइट पे मिल जाएंगे, तो आप इस पे बात कर लीजिए। जिसके पास मेरा नंबर ऑलरेडी है, आप मेरे को मैसेज कर दीजिए, मैं लिंक भेज दूंगा। जिसके पास नहीं है, एटी अकेडमी की वेबसाइट पे जाइए, ये नंबर पे डालिए। टेक्निकल सपोर्ट नहीं है, ये हेड ऑफिस वाला नंबर व्हाट्सएप ग्रुप के लिए, टेक्निकल सपोर्ट के लिए आपको सारा डिटेल इधर मिलेगा। तो ये दोनों के दोनों आपको लिंक मिल जाती है मालिक। भारत माता की जय। atacademy.co.in ये वेबसाइट का नाम है मालिक। ओके, तो कल अपना लेक्चर नहीं है, ये श्योर है। डे आफ्टर टुमारो को अपना लेक्चर, ओके, मैं आपको कल रात को बताऊंगा। Okay, I do think everybody clear till here मालिक। तो अगर ऐसा हुआ एक आध दिन, मतलब एक दो दिन, फिर अपन उस प्रोबेबली अपन संडे या जैसा भी रहेगा तो नंबर ऑफ आवर्स बढ़ सकते हैं अपने। अगर मेरे को उस दिन ऑफ रहा कुछ रहा तो ये थोड़ा सा अपन देखेंगे लाइव के लिए। बाकी जो गूगल ड्राइव देख रहे हैं उनके लिए तो एक एक सवा घंटे के लेक्चर मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ओके, सो जो भी बैकअप देख रहा है ये लेक्चर्स को, तो आपको सवा सवा घंटे के सारे लेक्चर्स मिलेंगे, अप्रोक्सीमेटली 25 ऑड लेक्चर्स आपके रहेंगे। ओके, मैं अगर लाइव में दो लेक्चर ले लूं साथ में तो डजंट मैटर, क्योंकि आपका लेक्चर डिवाइड हो जाएगा मालिक गूगल ड्राइव वालों का। तो मालिक, तो मेरे ख्याल से कॉन्सेप्चुअली क्लियर है। तो अपन ने आज स्टडी इंटेंट को खत्म किया। ओके, मिलते हैं अगले लेक्चर में जहां पर अपन vision, mission, goals and objectives को क्लोज करेंगे, एंड then last concept जहां पर लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट की कहानी क्लोज करेंगे। तोड़ मैं।